दोस्तों, अगर आप नए हैं और डीमैट अकाउंट खोलना चाहते हैं तो आज ही प्ले स्टोर पे जाइए और ग्रो ऐप डाउनलोड कीजिए और अपना डीमैट अकाउंट आज ही क्रिएट कीजिए।
फिलहाल में दोस्तों खरीदारी करनी है या नहीं करनी है तो पूरी वीडियो देखने के बाद में सही तरीके से आपको जानकारी हो जाएगी कि हाँ वाकई में हमें ये स्टॉक्स खरीद लेना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए। वैसे देखा जाए अगर एबीसीडी से स्टार्ट करें तो जो हम लोग को जूट के उत्पादन में इस समय इंडिया के अंदर जो कंपनियां दिखाई दे रही हैं वो गिनी चुनी हैं और जो भी कंपनियां हैं उनके अंदर अच्छा खासा मोमेंटम आपको देखने को मिल रहा है। देखिए सबसे ज़्यादा जो उत्पादकता हम लोग को दिखाई देती है कहीं ना कहीं घाना और अपनी इंडिया के अंदर दिखाई देती है जूट के मामले में। तो अब जब इन देशों के अंदर आपको ज़्यादा उत्पादन देखने को मिलेगा तो फिर एक्सपोर्ट भी आपको ज़्यादा ही देखने को मिलेगा। फिलहाल में दोस्तों देखने की कोशिश करते हैं कि जो आपको इस समय कैंडलस्टिक्स दिखाई दे रही हैं तो यहाँ पे आपको घाना पहले नंबर पे देखने को मिल रही है, इंडिया आपको दूसरे नंबर पे देखने को मिल रही है और उसके बाद में बाकी की अदर कंट्री हम लोग को दिखाई दे रही है जो कि jute bag import, jute bag imports by country, तो जो कि दूसरे देशों से इंपोर्ट करती हुई नजर आ रही है जूट बैग्स वगैरह। तो अब जानने की कोशिश करते हैं कि jute fabric import by country कौन से ऐसे देश हैं जिनके अंदर हम लोग को ज़्यादा जूट से फैब्रिक जो है वे इंपोर्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो जैसे कि जर्मनी हो गया, यूनाइटेड स्टेट हो गया, चाइना हो गया, इंडोनेशिया हो गया, Canada, France, Russia, Mexico, Italy और साउथ कोरिया। तो कहने का मतलब कि काफ़ी सारे देश हैं जो कि जूट से बने फैब्रिक जो है अपने देश में इंपोर्ट करते हैं। अब देखिए अगर इंडिया की बात करें तो फिलहाल में किस तरीके से उत्पादन, उत्पादन हम लोग को दिखाई दे रहा है, तो देखिए कैंडलस्टिक्स आपको दिखाई दे रही है बराबर ऊपर नीचे का आपको इसके अंदर मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तो स्टार्टिंग की जो स्थिति हम लोग को दिखाई दे रही है यहाँ पे 2009 की, और अगर अभी हाल फिलहाल की बात करते हैं तो ये लगभग 2019 तक का इन्होंने यहाँ पे लेकर चला, चला है। तो यहाँ पे देखिए कैंडलस्टिक्स आपको ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर होते हुए फिलहाल में जो है कि स्टेबल स्थिति में इस समय दिखाई दे रही है। तो अब, अब बात करते हैं कि jute bag export by country, तो सबसे ज़्यादा जूट का जो हम लोग को एक्सपोर्ट इस समय कोई कंट्री अगर करती हुई नजर आ रही है, तो अगर टोटल वर्ल्ड की बात करें तो नंबर वन पे हम लोग को दिखाई दे रही है इंडिया, लगभग 43.7% के आसपास हम लोग को दिखाई दे रही है। 2018 तक के आंकड़े हैं और उसके बाद में बांग्लादेश, नेपाल और काफ़ी सारे कंट्री हम लोग को दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ तो क्लियर हो रही है कि कहीं ना कहीं जूट के मामले में जिस तरीके से हम लोग को बिजनेस मोमेंटम दिखाई दे रहा है, तो आगे इस कंपनी का फ्यूचर भी हम लोग को ब्राइट होने वाला है, दिखाई दे सकता है। अपने इंडिया के नहीं, इंडिया के अंदर ही नहीं, बाकी अगर बाहर की बात करें तो अच्छा खासा बिजनेस मोमेंटम जो है इस कंपनी के अंदर हम लोग को दिखाई दे रहा है। चलिए अब स्टॉक्स के बारे में देख लेते हैं। नौ सौ साठ रुपये के आसपास इस समय ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। हलचल आपको बराबर देखने को मिल रही है। अपर सर्किट आज के दिन हमें कंपनी के अंदर देखने को मिला। सात सौ निन्यानवे के आसपास आपको दिखाई दे रहा था चौदह मई को, और आज के दिन काफ़ी तूफानी जो है तेज़ी कही जा सकती है। अपर सर्किट कंपनी के अंदर लगता हुआ नजर आया। एक महीने का चार्ट पैटर्न देखें तो शानदार दिखाई दे रहा है। सात सौ बीस रुपये तक के लेवल आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रहे थे। लगातार अच्छी खासी चाल, अच्छा खासा रुझान हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल रहा है और लगातार छः महीने में भी ये स्टॉक्स हम लोग को तेज ही होता हुआ नजर आ रहा है। एक साल की स्थिति देखें तो पॉजिटिव दिखाई दे रही है। पाँच साल का देख लेते हैं तो मोमेंटम यहाँ पर भी हम लोग को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। हाँ, ये बात जरूर है कि 2018 के बाद से इसके अंदर हम लोग को गिरावट दिखना स्टार्ट हुआ था, रिकवरी भी हुई है बट वापस से गिरावट, कभी रिकवरी, इसी तरीके का मोमेंटम हमें कंपनी के अंदर देखने को मिला। बट कोविड के बाद से लगातार जो है तेजी का रुझान इस कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा है। अब देखिए लॉन्ग टर्म के हिसाब से कि ये कंपनी हम लोग को किस तरीके से दिखाई दे रही है, तो अच्छे खासे चार्ट पैटर्न इसके अंदर बनते हुए नजर आ रहे हैं। अच्छी खासी रिकवरी जो है जिस तरीके से कंपनी के अंदर अब हुई है, गिरावट देखने को मिली थी लॉन्ग टर्म बेसिस पे, बट वापस से धीरे धीरे करके अच्छा खासा मोमेंटम कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। अब रही बात देखिए एक सौ पचहत्तर रुपये प्रति शेयर के हिसाब से जो डिविडेंड डिक्लेयर करती हुई नजर आ रही है, तो कहने का मतलब ये है कि अब छोटा बड़ा दिग्गज निवेशक इसके अंदर जो है खरीदारी करते हुए नजर आएंगे, तो कहीं ना कहीं स्टॉक्स के अंदर हम लोग को जो है ऊपर के लेवल और भी देखने को मिल सकते हैं। फिलहाल में यह है कि जो डिविडेंड का सबसे ज़्यादा लाभ मिलता हुआ नजर आता है वो कहीं ना कहीं हम लोगों को प्रमोटर्स, एफ आईज, डी आईज, इन इनको ही ज़्यादा देखने को मिलता है, क्योंकि देखिए इनकी ही सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी किसी भी कंपनी के अंदर होती है। आपने देखा होगा जब शेयर होल्डिंग पैटर्न्स आप चेक करते हैं तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी आपको देखने को मिलती है सत्तर परसेंट के आसपास, एफ आईज आपको देखने को मिलते हैं ट्वेंटी परसेंट, डी आईज मिलते हैं लगभग पंद्रह परसेंट के आसपास। यहाँ पे एक मैं फिगर जो है एग्जाम्पल देकर चल रहा हूँ, तो इनको ही सबसे ज़्यादा जो है डिविडेंड का लाभ मिलता हुआ नजर आता है। बाकी बचे छोटे निवेशक तो उनको जो है जितनी उनकी क्वांटिटी होती है उसके अकॉर्डिंग जो है डिविडेंड का लाभ मिलता हुआ नजर आता है। तो ये कंपनी लगभग एक सौ पचहत्तर रुपये प्रति शेयर के हिसाब से डिविडेंड डिक्लेयर करती हुई नजर आ रही है। तो ये बड़ी खबर आज निकल के आई और बड़ी खबर का बड़ा इंपैक्ट आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिला, तो जिसकी वजह से बीस परसेंट की तेज़ी हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है। स्पेशल डिविडेंड जो है ये कंपनी हम लोग को प्रोवाइड करा रही है। तो ये लगभग दो बजे के आसपास ये खबर निकल के आई थी, हलचल आपको पहले से ही इसके अंदर देखने को मिल रही थी। अब देखिए कंपनी के बैकग्राउंड को देखें तो छह सौ दो करोड़ के आसपास मार्केट कैप दिखाई दे रहा है, तो ज़्यादा बड़ी ये कंपनी है नहीं, प्राइसिंग आपको काफ़ी अच्छा खासा दिखाई दे रहा है ऊपर की तरफ। तो टेक्सटाइल सेक्टर से ये कंपनी बिलोंग करती है, छह सौ दो करोड़ का मार्केट कैप है, कर्जा भी है, चार करोड़ के आसपास कंपनी के ऊपर कर्जा बना हुआ है। सेल्स ग्रोथ इस समय पॉजिटिव दिखाई दे रही है, प्रॉफिट ग्रोथ के अंदर अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल रहा है। बाकी देखा जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग भी ठीक ठाक है, अर्निंग पर शेयर भी हम लोग को अच्छा खासा दिखाई दे रहा है। अवेलेबल कैश की बात करें तो इक्कीस करोड़ के आसपास अवेलेबल है। आरओसी की बात करते हैं तो पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, आरओई की बात करें तो पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। अब देखिए एक साल के दौरान तो अच्छा खासा मोमेंटम आपको कंपनी के अंदर देखने को मिल चुका है, लगातार अच्छी खासी तेजी कंपनी के स्टॉक्स में आपको दिखाई दे रही है। इसी तरीके से वैल्यूएशन चार्ट के अंदर भी हम लोग को ऊपर के लेवल ही देखने को मिल रहे हैं। अब बात करते हैं पीयर्स की, तो देखिए ये कंपनी हम लोग को लगभग छठे नंबर पे दिखाई दे रही है। तो पहले नंबर पे कौन सी कंपनी हम लोग को दिखाई दे रही है? सौम्या इंडस्ट्री, सात सौ उनतालीस करोड़ का मार्केट कैप है, इसका छह सौ दो करोड़ के आसपास दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं कंपनी के बिजनेस के बारे में, तो देखिए ग्राफ से आपको ईजिली स्पष्ट हो जाएगा। तो ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है। इसका मतलब यह है कि कंपनी की सेल्स लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है। ओवरऑल देखें तो पाँच साल में ग्यारह परसेंट तेज, तीन साल में पाँच परसेंट की तेजी और एक साल में सोलह परसेंट की तेजी हमें सेल्स के अंदर देखने को मिल रही है। प्रॉफिट की बात करें तो मोमेंटम यहाँ पर भी हम लोग को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। ग्राफ के अंदर हम लोग को कर्व बनता हुआ नजर आ रहा है, बट कहीं ना कहीं चांसेस हैं कि आगे आने वाले दिनों के अंदर एक उछाल देखने को मिल सकता है। ओवरऑल देखें तो एक साल में चार परसेंट गिरता हुआ नजर आया है, तीन साल में भी गिरावट देखने को मिली है और पाँच साल का मोमेंटम अच्छा खासा दिखाई दे रहा है। आरओई की बात करते हैं तो गिरावट देखने को मिल रही है, ऊपर की तरफ से नीचे की तरफ ग्राफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है। ओवरऑल देखें पाँच साल में बारह परसेंट, ग्यारह परसेंट और एक साल में दस परसेंट के आसपास हम लोग को तेजी का मोमेंटम देखने को मिल रहा है। आर ओ सी की बात करें तो यहाँ पर भी ओवरऑल पॉजिटिव मोमेंटम आपको देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण इसके पार्ट के बारे में, वो है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स। देखिए अगर प्रमोटर्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी प्रमोटर्स की है चौहत्तर पचहत्तर परसेंट के आसपास। तो सबसे ज़्यादा डिविडेंड का लाभ भी किसे मिलता हुआ नजर आएगा? प्रमोटर्स को मिलता हुआ नजर आएगा। अब बात करते हैं पब्लिक की होल्डिंग की, तो जो छोटे मोटे निवेशक हैं लगभग चौबीस परसेंट के आसपास उनकी होल्डिंग हम लोग को दिखाई दे रही है, तो जो है उनको भी जो है अच्छा खासा लाभ मिलता हुआ नजर आएगा। काफ़ी सारे निवेशकों को इसका लाभ मिलेगा जो लोग रिकॉर्ड डेट से पहले खरीदारी करते हुए नजर आएंगे। डेज की बात करें बहुत ही हल्के दिखाई दे रहे हैं पॉइंट वन सिक्स परसेंट के आसपास। अदर्स की बात कर लेते हैं पॉइंट जीरो टू परसेंट हैं। एफ आईज इसके अंदर एक्टिव नहीं है। अब देखिए कंपनी के बैकग्राउंड के बारे में हमने देखा तो अब रिजल्ट भी देख लेते हैं किस तरीके के नतीजे कंपनी के हम लोग को दिखाई दे रहे हैं। देखिए अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो सेल्स हम लोग को बढ़ते हुए नजर आ रही है। अभी हाल फिलहाल में नतीजे डिक्लेयर हुए थे एक सौ छप्पन करोड़ के आसपास सेल्स दिखाई दे रही है, जो कि पिछले वाले क्वार्टर में एक सौ उन्नीस करोड़ के आसपास थी, उससे पहले चौरानवे करोड़ के आसपास थी, चौबीस करोड़। तो कहने का मतलब है कि लगातार पिछले चार क्वार्टर से हम लोग को इंक्रीजमेंट देखने को मिल रहा है। अगर प्रॉफिट की बात करें तो पच्चीस करोड़ के आसपास निकल के आया है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, इससे पहले तेईस करोड़, चौदह करोड़, बारह करोड़, तीन करोड़। तो मोमेंटम आपको यहाँ पर अच्छा खासा पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। अब देखिए ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो दो हज़ार सोलह से लेकर अब तक दो हज़ार सोलह में सेल्स लगभग तीन सौ तिरालीस करोड़ के आसपास थी, तीन सौ तिरानवे करोड़, तीन सौ छिहत्तर करोड़, तीन सौ चौरानवे करोड़। ओवरऑल मोमेंटम आपको पॉजिटिव दिखाई दे रहा है अगर इक्का दुक्का साल छोड़ दिया जाए तो। नेट प्रॉफिट की बात कर लेते हैं तो छत्तीस करोड़ के बाद में उनचास करोड़, चौवन करोड़, पचास करोड़, अड़तालीस करोड़। तो प्रॉफिट के अंदर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हम लोग को डिप देखने को मिल रही है। बाकी अगर देखें तो सेल्स के अंदर अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। अब देखिए डिविडेंड ऐसा नहीं है कि पहली बार इतना भयंकर डिविडेंड दिया, इससे पहले भी अच्छा खासा डिविडेंड देती हुई नजर आई है। तो लगातार ये कंपनी हम लोग को डिविडेंड देती रही है दो हज़ार सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस और अब इक्कीस में एक सौ पचहत्तर रुपये प्रति शेयर के हिसाब से कंपनी ये डिविडेंड डिक्लेयर करती हुई नजर आ रही है। क्या बोनस शेयर दिया है या नहीं, तो एक बार बोनस शेयर्स का ऐलान हो चुका है इस कंपनी के अंदर दो हज़ार अठारह में। राइट इशू की बात करते हैं तो कोई ऐलान नहीं हुआ है। स्प्लिट की बात करते हैं तो अभी तक ये स्टॉक स्प्लिट नहीं हुआ है।
दोस्तों, अगर आप नए हैं और डीमैट अकाउंट खोलना चाहते हैं तो आज ही प्ले स्टोर पे जाइए और ग्रो ऐप डाउनलोड कीजिए और अपना डीमैट अकाउंट आज ही क्रिएट कीजिए।